उसी अधिकार को आज पुनः अगर प्रदान करने का काम किसी ने किया है, जननायक अशोक गहलोत साहब ने किया है। वंशावली लेखन, वंश लेखन जो एक विद्या है, पूरे
जरूरी नहीं कि हर हीरा हो हीरे जैसा खरा, लेकिन तनिष्क का हर हीरा है हंड्रेड परसेंट नेचुरल और गुणवत्ता व विश्वास दोनों पर खरा।
पाइए डायमंड ज्वेलरी की वैल्यू पर 20% तक off. Visit Tanishq showroom, India motor circle, Ajmer.
बहुत खुशी की बात है, जननायक अशोक गहलोत साहब ने पहली बार वंश लेखक समाज को ये अवसर दिया है कि वो अपने खोए हुए, अपने अतीत की उस गरिमा को वापस प्राप्त करें। आज आप व्यासपीठ देख रहे हैं, ये सूत और मागध की व्यासपीठ है। कोई भी कथा व्यास जो है वो सूत जी महाराज बिना प्रारंभ नहीं हो सकता। आज कथा का अधिकार जो सूतों का है वो सूत अधिकार खो बैठे, उसी अधिकार को आज पुनः अगर प्रदान करने का काम किसी ने किया है, जननायक अशोक गहलोत साहब ने किया है। वंशावली लेखन, वंश लेखन जो एक विद्या है, पूरे भारत में एक अद्वितीय एक परंपरा है और ऐसी परंपरा संपूर्ण विश्व में केवल हमारे भारत में ही है और विशेष करके राजस्थान में ये सब वंश लेखक राजस्थान से ही संबंध रखते हैं। तो ऐसे में इन लोगों के माध्यम से इन्हें अपनी वास्तविक गरिमा में जागृत करने के लिए वंशावली के बारे में कि वंशावली क्या है, पीढ़ियाँ क्या हैं, उनको किस तरह से लिखा जाता है, उनको संजो के किस तरह से रखा जाता है, इस तरह का प्रशिक्षण, आज़ादी की गौरव गाथा, लोग इतिहास को जुटाने की कोशिश करते हैं। व्हाट्सएप पे एक नई यूनिवर्सिटी खुल गई है जो बच्चों को संकीर्णता परोस रही है और उस संकीर्णता का वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है। संकीर्ण ताकतें आज पूरा हिंदुस्तान के अंदर इतिहास के साथ तोड़ मरोड़ कर रही है और जिस तोड़ मरोड़ की वजह से बच्चों का मानस जो है वो खराब किया जा रहा है, उसके अंदर नफरत की भावना पैदा की जा रही है। उन्हीं को अपनी गौरवमयी गाथा सुनाने के लिए, उन्हीं को राजस्थान की विकास की गाथा सुनाने के लिए आप कह सकते हैं, जैसे वेदों के लिए कहा गया कि तेज वर्णन के न जायते, ऐसे मैं कह सकता हूं जननायक अशोक गहलोत साहब ने जो काम किया है उसका भी वर्णन नहीं किया जा सकता। तेज वर्णन के रोज दिन उठ करके एक नया कार्य करते हैं, उनके विकास की गाथा और ये राम कथा जो हमारा वर्षों का अतीत का हमारा अधिकार है, वो राम कथा व्यासपीठ के माध्यम से आज हम लोग यहाँ करेंगे। इस संभाग के नहीं, पूरे राजस्थान के वंश लेखक यहाँ एकत्रित होने जा रहे हैं।
कहाँ पे चल रही है किस जगह?
ये जवाहर रंगमंच अजमेर, जहाँ आप हम लोग बैठे हैं, यहीं पे हो रहा है।
परिचय।
राम सिंह राव, अध्यक्ष वंश लेखक अकादमी, राज्य मंत्री दर्जा।